दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुती ज्यादा इंपोर्टेंट हो सकता है अगर आप एक स्टूडेंट है स्कूल या कॉलेज में पढ़ता है मेरी तरह देफिनेटली आप इस वीडियो को प्लीज देखिएगा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को प् प्रॉब्लम विटाउट एनी सॉफ्ट्वेर आप ये काम कर सकते हैं तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है शौमावो आप देख रहे हैं मेरा चैनल ये टेक्नोक्राइसी तो विटाट फॉल्दर अडू लेस्ट स्टार्टेट तो दोस्तों मैं अपने कंपूटर के स्क्रीन पर आ चुका हूँ एंड इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने अप्लाइन एप्लिकेशन के लिए फोटो और इमेज को फोटो और सिग्निचर को आप बहुत एजली रिसाइज कर सकते हैं तो अगर आप मेरे तरह एक स्टूडेंट है स्कूल या कॉलेज स्कूल में पढ़ता है और आपने काफी सारे एकस्व एक्ञोफ दिये होँगे और अगरे अभी भी कोई एक्जाम नहीं दिया आघशाया और यसे नियुक्त ऑप अलग से अधनली पढब एक्गारा ऒया FMक्र लान एक होते हैं इन में। Aliaan आजकल बुग्द सबाख से ऑल अपलोड करना होता है क्योंकि वहाँ पे signature और फोटो और को upload करने की एक particular size होती है एक limit होती है size की and उस size के अंदर हमें जो है photo or signature को upload करना होता है उस size को अगर हमारा photo or signature exceed कर जाएगा जादा होगा उस size के then वो जो form है वो उसको accept नहीं करेगा तो इस case में को काफी दिक्कत होता है ये करने में अगर आप यूटूब में जाके इस टॉपिक को सर्च करें हाउ तू रिड्यूज साइज या हाउ तू रिसाइज फोटो और सिगनेचर देन आपको काफी ऐसे वीडियो मिल जाएंगे जाया तर वीडियो में लोगों ने बताया है आपको अलग से सॉट्वेर इंसॉल करना पड़ेगा और सॉट्वेर के जरी आपको करना होगा फोटोशॉप नाम की एक सॉट्वेर है बहुत पॉटलर सॉट्वेर है उसके जरीए आप बहुत इजली अपने सिगनेचर या फोटो का साइज खुछ है ठीज सिगनेचर का साइज आपकोutto के अंदर इंडर होता है लिन के बैश को अंदर करोग तो जो चीज आपको जरूट है आपको Windows का computer जरूरत पड़ेगा एंड उसमें आपको Microsoft Office इंस्टार्ड होना चीए राइट अगर आपके पास एक Windows का computer है then Microsoft Office वहाँ पर जरूर होगा मैं आपको दिखा जेता हूँ मुद्य की बाद रही है कि आपके पास Microsoft Office होना चीए तो सबसे पहले हमें क्या करना है माल लीजे मैं इस फोटो को resize करना चाहता हूँ तो हमें सबसे पहले right click करना है और उसके बाद हमें open with पर जाना है करना है और यहां पर आपको बहुत साथ options दिख जाएंगे brightness, contrast, color, crop, rotate तो आपको simply यहां से resize पर लिख करना है उसके बाद आपको यह option पर क्लिक करना है percentage of original width into height इस तब क्लिक कर देना है and percentage को आपको reduce करना है आपकी photo बहुत कम आ चुकी है और आप उसको increase भी कर सकता है बट इस केसे मैं इसको reduce कर रहा हूं तो माल लीजे मैं 50% करके देखता हूं मैंने 50% कर दिया है उसके बाद आपको simply ok पर क्लिक कर देना है and यहां पर आपको इसको save करना है तो यह save हो चुका है and अभी size देख लेते है 36 पर 9 kb right तो इसकी size हमने घटा दिये बट हमें इसको और भी कम करना है हमें इसको करना है 20 kb के अंदर तो फिर से कर देते हैं तो भी देखिए यह 22 kb के आसपास है तो आप चाहे तो इसको और कम कर सकता है या फिर आप नहीं भी कर सकता है यह आप पर है बट 22 kb हो चुका है and I think यह काफी है तो हम simply इसको close कर देता है and इसी तरह इसी same process से हमें इसको भी resize करना है तो चलिए इसको भी खोल के जल्दी से कर लेता है and फिर मिलते है आपको वीडियो में at the end तो भी देखिए इसका size हो चुका है 19.8 kb तो इसी तरह जो है आप अपने online application के लिए अपने image को या फिर अपने signature को बहुत easily resize कर सकता है I hope कि आपने इस video से कुछ नया सीखा अगर आपको लगता है कि आपने कुछ नया सीखा देन डेफिनिटली आप इस video को एक like जरूर कर देना क्या फिर आप अगर चाहे तो dislike भी कर सकता है कोई बात नहीं और अगर आपको वीडियो में कोई doubt रह गई हो कुछ पूछना हो आप उसे comment section के जरीए पूछ सकते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं यह फैली वीडियो देख रहे हैं और आप चाहे तो और भी वीडियो देख सकते हैं उसके बार अगर आपका दिल करें तो आप definitely subscribe भी कर सकते हैं और अगर आप subscribe कर रहे हैं तो bell notification को भी click कर देना आपको YouTube के तरफ से notification मिलते रहेंगे ज आपको